जय हिंद दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में लेके आया हूँ। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो board of senior education Rajasthan Ajmer. Okay, राज माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की ओर से जारी किया गया दोस्तों यहाँ पर मॉडल प्रश्न पत्र। ओके, मॉडल पेपर है जो है 2023 के लिए दोस्तों वेरी हेल्पफुल रहने वाला है। क्लास दसवीं का है दोस्तों, इंग्लिश सब्जेक्ट का है। ओके, अगर आप दोस्तों राजस्थान के छात्र हो तो इस वीडियो को पूरी देखना। क्लास 10 के दोस्तों इंग्लिश के लिए दोस्तों आपको फुल मार्क्स फुल मार्क्स लाने के लिए इसको पूरी देखिएगा। ओके, समय आप देख लीजिए दोस्तों, सवा तीन घंटे आपका समय रहेगा और 80 नंबर का पूरा पेपर रहने वाला है। यहाँ पर आपके सामान्य निर्देश दे रखे, आप इनको पढ़ लेना। ओके, जो आपका सेक्शन ए में पूछा गया है वह है रीडिंग। तो इसमें पहला क्वेश्चन आप देखिए, read the following passage giving. तो आप देखिए दोस्तों इसमें read the following passage and answer the question that follow. Okay, तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये रहा। ओके, इसको आपको पढ़ना है, पूरे को एक एक लाइन को पढ़ लेना है, तब आपको दोस्तों इनके उत्तर देने हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, मैं आपको इनके उत्तर बता देता हूँ। पहला प्रश्न है what is not unusual to see those day. Okay, these day. Okay, तो जो आपका इनका राइट उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा C option. Okay, both first और सेकंड। ओके, यहाँ पर ये आपके दोनों है जो ये राइट उत्तर हो जाएंगे। यहाँ आपके एक नंबर पक्का हो जाएगा। और दूसरा दोस्तों देख सकते हो आपका जो ये क्वेश्चन है दूसरा, इसमें आपका जो राइट उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ए ऑप्शन। ओके, क्या हो जाएगा दोस्तों, ए ऑप्शन यहाँ आपका राइट उत्तर हो जाएगा। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके यहाँ पर इसमें देखिए ये आपके बोझा है। ओके, इसमें आपको ऑप्शन नहीं दे रखे हैं, इसमें आपको करना क्या है, इसमें पूरा उत्तर लिखना होगा। तो इसमें के दोस्तों आपको पैसेज में ही छांटना होगा। ओके, यहाँ पर आप देख लीजिए पैसेज में आपके जो राइट उत्तर हो जाएगा वह हो जाएगा, तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। ओके, यहाँ से आप इसका उत्तर यहाँ तक लगा लीजिएगा। ओके, they are तोड़ी। ओके, तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ये चौथा क्वेश्चन बुझाए जो भी इसी में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप इसमें के ढूंढ लेना। ओके, आपके दोस्तों दूसरा क्वेश्चन भी ऐसा ही है, इसमें भी आपको पैसेज दे रखा है। ओके, अनसीन पैसेज है जिनको आपको पढ़ लेना है। ओके, अच्छी तरह से जब आप इनके उत्तर दे देना। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर आपका आ जाएगा section B. Okay, section B को दोस्तों हम आपको हल कर बताएंगे। ओके, यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, तो इसमें दोस्तों आपसे एक एप्लीकेशन बुझा है। ओके, इसमें आपको एप्लीकेशन बुझा है जो आपको लिख लेना है। यहाँ पर आपको imagine that you are captain of your school volleyball team. Okay, तो आप खुद को एक कैप्टन मानते हुए वॉलीबॉल टीम का, और इसमें यहाँ पर आप देख लीजिए चौथे प्रश्न में आपको क्या करना है।
यहाँ पर ये जो नीचे ये दे रखी है स्टोरी, इसको फुल करना है। ओके, इसको जो शब्द आएंगे इनमें उनको भरकर आपको इस पूरे के राइट उत्तर लिखना है इसमें। ओके, पेपर में तो आप दोस्तों इनको कर लेना पूरी। ओके, इसमें भर देना। अगला हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ये। ओके, इसमें भी आपकी ये है और अथवा में दे रखी है। ओके, आप इनको कर लेना। यहाँ पर आपका यह है पांचवा क्वेश्चन। ओके, तो पांचवें क्वेश्चन में आपसे इस पर ये जो चित्र दिख रहा है इस पर आपको साठ वर्डों का पैराग्राफ लिखना है। ओके, अगर दोस्तों आप इसके अथवा में लिखना चाहो तो write a paragraph on my favourite teacher in about साठ वर्ड। ओके, तो आपको साठ वर्डों में my favourite teacher पर वह लिखना होगा पैराग्राफ। ओके, अगला देखिए दोस्तों यहाँ पर सेक्शन सी ग्रामर, इसमें आपके दोस्तों पूरे में ग्रामर बुझ जाने वाली है। यहाँ पर यह आपके दोस्तों सोलह मार्च को यही पेपर दिखने वाला है। ओके, सोलह मार्च से आपको यही पेपर दिखने वाला है, तो आप इनको बिल्कुल रट लीजिएगा। ओके, तो चलिए दोस्तों मैं आपको इनका भी राइट उत्तर बता देता हूँ। इसमें पहले क्वेश्चन का जो राइट उत्तर हो जाएगा ये रहा। ओके, तो इसका राइट उत्तर मैं आपको बता देता हूँ। आई खाली जगह go to Jaipur yesterday. Okay, तो इसमें जाएगा आपका वेंट। ओके, अगला है ही यूजली खाली जगह टेक ब्रेकफास्ट एट आठ ए एम। ओके, तो इसमें के जो आपका राइट उत्तर हो जाएगा दोस्तों इन चार ऑप्शनों में के हुए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। इसमें हो जाएगा आपका टैक्स। ओके, क्योंकि इसमें यूजली आ रहा है और ये दोस्तों एक वचन है तो इसमें एस या ई एस लगाते हैं। ओके, तो आप दोस्तों इसमें क्या क्या लगाएंगे, एस लगाएंगे। ओके, क्योंकि इसमें दोस्तों वो नहीं दे रखा C H S H X okay O आदि नहीं दे रखे हैं, इसलिए दोस्तों आप इसमें एस लगाएंगे। ये नियम दोस्तों आपके याद होना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो, वी खाली जगह study in the school for three years. तो इसका जो राइट उत्तर हो जाएगा वो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर बी आपका राइट उत्तर हो जाएगा। ओके, have studied. ओके, तो अगला देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका, आप दोस्तों इनको रट लीजिएगा। ओके, यहाँ पर the train before I reached. Okay, तो इनमें के जो आपका राइट उत्तर हो जाएगा इनमें क्या आप क्या लगाएंगे, इसका राइट उत्तर मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर इसका हो जाएगा आपका had left. Okay, had left, ये आपका राइट उत्तर हो जाएगा बी वाला ऑप्शन। चलिए दोस्तों अब इसमें आपसे पूछा गया है change the following sentence into indirected speech. Okay, तो इसमें के जो आपका ये है इनको इंडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। तो दोस्तों इसमें हम पहले में करेंगे वह हो जाएगा आपका, इसमें सात के पहले में आप लगाएंगे, ये तो आएगा ही दोस्तों, मैं आपको इसको लिख के बता देता हूँ। ओके, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका Archie told me that she respected, okay ED है यहाँ पर, इसमें थर्ड फॉर्म लगेगी ना तो वह ईडी आ जाएगा और मी। ओके, तो यह हो जाएगा आपका इसका राइट उत्तर। चलिए दोस्तों यहाँ पर अब आपका सेकंड का जो राइट उत्तर हो जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर said asked me if I learnt. Okay, learnt है यहाँ पर, फिर इंग्लिश हो जाएगा। ओके, ये आपका यहाँ पर इसका राइट उत्तर हो जाएगा। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं, आठवां, Write the following sentence using, तो इसमें दोस्तों आपसे जो बुझाए उसमें आपको इनका प्रयोग करना है। ओके, ये आपको दे रखा है ना, टू टू का प्रयोग, बोथ और एंड का प्रयोग, सो डेट का प्रयोग। ओके, तो यहाँ पर आप वेरी की जगह पर तो सो कर देंगे। ओके, और ये जो पॉइंट आ रहा है ना इसकी जगह पर आप डेट कर देंगे और इन सेंटेंस को लिख देंगे। ऐसे ही दोस्तों आपको मैं बता दूं इसमें टू टू का प्रयोग कैसे करेंगे। तो इसमें आपका जो आ जाएगा वो मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर इसका राइट उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर इसमें आप लिखेंगे it, it is too good for, okay, good for use us to go out. Okay, O U T. तो यहाँ पर आप इसमें लिख देंगे दोस्तों it is too good for us to go out. Okay, ये आपका इसका राइट उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर बोथ और एंड का प्रयोग। ओके, तो बोथ और एंड का प्रयोग आप कैसे करेंगे दोस्तों, इस मैंगो से पहले आएगा बोथ और इसके बीच में आ जाएगा दोस्तों एंड। ओके, जब आप दोस्तों ऑरेंज उतार देंगे, यहाँ पर आप इसमें लिख दीजिए बोथ। ओके, बोथ और फिर इनको हटा दीजिए और इसमें लिख दीजिए एंड। ओके, ये आपका राइट उत्तर हो जाएगा इसका। ओके, अगला प्रश्न यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, इसमें है join the following sentence using the relative. Okay, तो इसमें आपको रिलेटिव प्रोनाउन है, यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसमें आपको ये पूरा क्वेश्चन है। ओके, इसमें यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन गिवेंगे आपको ये दे रखे हैं, इसमें इनका प्रयोग करना है, जैसे हुज, हु। ओके, तो यहाँ पर ये है ना पहला, इसमें किसका प्रयोग करना है, whose, okay, whose का प्रयोग करना है। तो इसका प्रयोग करेंगे तो हमारा जो राइट उत्तर आ जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, स्क्रीन पर लिखकर लिखकर बता दूँ दोस्तों आपको राइट राइट उत्तर क्या आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर सबसे पहले आप इसमें लिखेंगे the boy और उसके बाद आपको हुज का प्रयोग करेंगे और फिर उसके बाद आप दोस्तों इस सेंटेंस को उतार दीजिए, हिज को हटाकर। ओके, हिज किसके लिए आया है, the boy. Okay, तो आप इसको उतार के नहीं और इस सेंटेंस के बाद दोस्तों इसको उतार दीजिए, is giving, is going on the road. Okay, आप इसको उतार देना। अगला है दोस्तों यहाँ पर दूसरा, इसका राइट उत्तर मैं आपको दोस्तों बता देता हूँ। इसका हो जाएगा आपका सबसे पहले दोस्तों the boy आएगा। ओके, the boy who, फिर इसमें आ जाएगा वाज। ओके, वाज हॉनेस्ट, फिर इसमें आ जाएगा वाज अवार्डेड। ओके, अवार्डेड यहाँ पर इसका राइट उत्तर हो जाएगा। अगला दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो उसमें पैसिव वॉइस बनाने। ओके, जो आपको ये सेंटेंस दे रखे हैं इनको चेंज करना है, ये सेंटेंस को पैसिव वॉइस में। ओके, पैसिव वॉइस में आप इनको चेंज करेंगे तो जो आपका इनका राइट उत्तर बनेगा वह मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। सबसे पहले का जो राइट उत्तर हो जाएगा, इसको आप ऑब्जेक्ट है तो इसको आप सब्जेक्ट मानिए। ओके, इसको सब्जेक्ट मानेंगे और उसके बाद आप लिखेंगे इसमें will. Okay, इसको सब्जेक्ट लिखकर इसके बाद आ जाएगा will. Will लिखने के बाद वी, वी, फिर आ जाएगा आपका राइटिंग बाय प्रतीक। ओके, पर प्रतीक, यहाँ पर इसका ये राइट उत्तर हो जाएगा। पहले आप इसको ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट मानो, फिर उसके बाद will. Okay, will we, will we आ जाएगा, क्योंकि ये दोस्तों आपको पहले से ही उसमें दे रखा है। ये आप देख लीजिए ये कौन से टेंस में क्या आ रहा है, यहाँ पर ये फ्यूचर में क्या आया है, आप देख लीजिए कौन सा भाग है। ऐसे ही आपको इसमें करना है, प्लीज़ ओपन योर बुक। तो इसमें आप लिखेंगे दोस्तों you are requested to open your book. Okay, next तो दोस्तों आप इसको ऐसे बना सकते हो, let your book be open, opened. Okay, ऐसे बन जाएगा। फिर यहाँ पर forming questions the following sentence. Okay, इसमें आपको ये दे रखा है नीचे, इसका फॉर्मिंग क्वेश्चन बनाना है। ओके, तो इसमें आपका जो राइट उत्तर हो जाएगा मैं आपको बता दूं, इस पहले में तो आपका जो राइट उत्तर आएगा वो हो जाएगा। इसके बाद लिखेंगे आप डिड, डिड के बाद यू, यू, फिर लिखेंगे आप cross. Okay, cross the river, द रिवर और लिख देना आप। ओके, यहाँ पर ये रिवर लिख रहा है, इसको देखकर आप लिख देना। और इसमें क्या आएगा दोस्तों, ओके ऐड क्वेश्चन। ओके, यहाँ पर क्वेश्चन टैग बनाना है, इसमें ऐड करना है और आगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका राइट उत्तर क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा आपका वन वंट ही। ओके, वंट ही, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख लिए इसका जो सब्जेक्ट है वह क्या है, एक वचन है या बहुवचन है। तो इसमें आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर एक वचन है, इसमें आप देख लीजिए इसका जो मोहन है। ओके, तो मोहन के लिए आप किसका प्रयोग करेंगे, ही। ओके, क्योंकि दोस्तों हम लेडीज के लिए किसका प्रयोग करते हैं, सी का। ओके, सी के लिए लेडीज का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर आप चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखिए यहाँ पर अब इसमें आ जाएगा आपके text book. Okay, section D. Okay, इसमें आपके टेक्स्ट बुक है, जो आपकी बुक होती है ना उसमें आया है सब। तो मैंने आपको दोस्तों पूरे के राइट उत्तर भी बताए हैं और दोस्तों आपको पेपर अच्छी तरह समझ आया होगा। तो आपको दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये आपका रियल पेपर था। ओके, तो आप मेहनत करिए। ओके, चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद और जय भारत।